Hello students, today we will learn exercise 4.3. Question number first, name the angles in the given figure. ये जो फिगर यहाँ बना हुआ है क्वाड्रिलेटरल है जिसकी फोर साइड्स हैं, वन टू थ्री एंड फोर। इसके angles के नाम बताने हमें। ये जैसे ये है angle A, angle B, angle C, angle D. इस पर, इसको किस प्रकार से लिखेंगे? ये angles जो होते हैं इसको आप कोने के रूप में आप समझ सकते हैं। ये पहला कोना है, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, या पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। इन angles के नाम को लिखते कैसे हैं ये हमें यहाँ लिखना है। तो देखिए कैसे करेंगे हम इसको, ध्यान से देखिएगा। एंगल ए, एंगल ए ये है, ये जो है थ्री पॉइंट से लिखा जाएगा। इस एंगल ए से पहले कौन सा नाम है हमारे पास? डी है, तो D A B, angle A is equal और एंगल डी ए बी, इसको, इसको जो पूरा नाम होगा वो होगा D A B. Second angle B है, इसको किस प्रकार से लिखेंगे? Angle A B C, angle B और का मतलब होता है अथवा या, angle A B C, A B C. अब सी को लिखना है तो सी से पहले वाला पॉइंट कौन सा है? बी, तो बी सी डी, ये लिख दिया B C D. Angle D है, इसको ए डी सी या सी डी ए, इस प्रकार से इसको लिख सकते हैं। तो ये समझ में आ गया होगा आपको कि इसमें हमें एंगल के नाम किस प्रकार से लिखने हैं, नेम the angles, angles के नाम लिखने हैं। अब देखिए आप question number second, in the given diagram name the points. Points के नाम बताने हैं, जो पॉइंट्स है यहाँ पर ए बी, किस प्रकार से पॉइंट्स के नाम बताने ये देखिए। In the interior of, interior का मतलब होता है अंदर, जैसे कमरे के अंदर हैं, कमरे के बाहर हैं, ठीक इसी प्रकार हमें इन जो एंगल होंगे उनके बाहर कौन-कौन से या अंदर कौन-कौन से पॉइंट हैं। देखिए इन द इंटीरियर का मतलब अंदर, ऑफ एंगल डी ओ ई, देखिए कहाँ है पॉइंट डी ओ ई, तो डी ओ ई जो है इस प्रकार का एक पोर्शन है, ये ऐसे दिखेगा नहीं आपको। डी ओ ई के बीच में क्या है, इसके अंदर ए है, तो हमने लिख दिया यहाँ point A. In the exterior का मतलब है बाहर, बाहर कौन से उसमें angle E O F, E O F, तो ई, ई ओ एफ के बाहर क्या है, एंगल ए भी है, एंगल सी भी है, तो हमने लिख दिया point angle A and C. On का मतलब होता है ऊपर, ई ओ एफ, ये जो ई ओ एफ ये लाइन खींची हुई है, इनके ऊपर कौन कौन से पॉइंट आ रहे हैं, तो यहाँ से देख रहे हैं आप, ई है पॉइंट, बी है, ओ है, एफ है। तो ये लिखा हुआ है देखो on E O F, E O F के ऊपर कौन कौन से पॉइंट हैं, E B O F, E B O F, इस प्रकार से पॉइंट हमें लिखने थे। अब चलते हैं हम next question, question number third, draw rough diagrams of two angles. दो एंगल बनाने हैं हमें, draw rough diagrams of two angles, दो angles बनाने हैं, सच that they have, उनमें हो वन पॉइंट इन कॉमन, एक पॉइंट ऐसा होना चाहिए जो दोनों angles के अंदर कॉमन हो। तो हमारे, हमने लिखा है यहाँ पॉइंट ओ is common, ये है ओ, ये कॉमन है, कौन कौन से angles के अंदर है, ए ओ बी जब हम लिखते हैं तो भी ए ओ आता है, यहाँ ए ओ बी में ओ पॉइंट आता है। दूसरा जो एंगल है वो है बी ओ सी, जब हम बी ओ सी लिखते हैं तो भी ये ओ पॉइंट आ रहा है। तो इस प्रकार से ये ओ पॉइंट जो है ये कॉमन है इन दोनों angles के बीच में। दूसरी चीज क्या पूछी है, टू पॉइंट्स इन कॉमन, अब दो पॉइंट कॉमन होने चाहिए। तो दो पॉइंट कैसे होंगे, point O and C are common, O और सी लिया हमने, ओ और सी, तो देखिए कौन सा एंगल आएगा, एक तो आएगा एंगल ए ओ सी, ये पूरा ये ए ओ सी, इसमें ओ और सी आ गए। दूसरा आएगा बी ओ सी, इसमें भी ओ और सी आ गए। तो point O and C are common in angle A O C, A O C and B O C. तो ये भी समझ में आ गया होगा। सी पार्ट देखिए, three points in common, three points common होना चाहिए, ये हमने लिख दिया इसका आंसर not possible, ये संभव नहीं है। फोर पॉइंट्स इन कॉमन, चार पॉइंट कॉमन होने चाहिए, इसमें भी लिख दिया हमने not possible. अब इसमें एक चीज और पूछा है, ई पार्ट में वन रे किरण, रे मीन्स होता है किरण, वन रे इन कॉमन, एक किरण कॉमन होनी चाहिए। आप देख रहे हैं यहाँ वही डायग्राम जो ऊपर है वही हमने नीचे बनाया है। तो ओबी जो यहाँ पर आपको रे दिख रहा है, ये ओबी, ये इस ट्रायंगल ऊपर वाले ट्रायंगल में भी है और यही रे जो है जो नीचे वाला ट्रायंगल बनेगा, ट्रायंगल नहीं एंगल बनेगा, इन दोनों एंगल में ओबी कॉमन है। हमने लिख दिया ray OB is common, OB जो है कॉमन है in angle A O B, A O B, A O B जब हम लिख रहे हैं तो ओबी किरण आ रहा है। And angle B O C, B O C जब हम लिख रहे हैं तो भी ओबी किरण आ रहा है, तो दोनों में क्या है, ये कॉमन है।
अब देखिए exercise 4.4 question number first, draw a rough sketch. Rough sketch बनाना है, चित्र बनाना है और फिर ट्रायंगल का ए बी सी, उस ट्रायंगल का नाम होगा A B C. Mark a point P, point P हमें मार्क करना है, उसमें लिखना है इन इट्स इंटीरियर, उस ट्रायंगल के अंदर, जैसे मैंने बताया अभी इंटीरियर का मतलब होता है अंदर। एंड ए पॉइंट क्यू, जो पॉइंट क्यू है इन इट्स एक्सटीरियर, वो उस ट्रायंगल के बाहर होना चाहिए। इज द पॉइंट ए, जो पॉइंट ए है इन इट्स एक्सटीरियर, ये जो ए पॉइंट है वो इस ट्रायंगल के एक्सटीरियर यानी बाहर है, और इन इट्स इंटीरियर या इसके अंदर है। तो हम इसको समझते हैं किस प्रकार से है। तो पहले तो हमने यहाँ एक रफ डायग्राम बनाया है, एक ट्रायंगल बनाया हमने ए बी सी। तो इसमें पहली चीज इसने कहा पूछा है कि mark a point P in its interior, तो इसके अंदर हमने एक पॉइंट पी ये मार्क कर दिया है। दूसरी चीज पूछी है and a point Q in its exterior, तो क्यू जो है इस ट्रायंगल के बाहर हमने ये भी मार्क कर दिया है पॉइंट क्यू। अब तीसरी चीज पूछा है इसमें is the point A in its exterior और इन इट्स इंटीरियर, जो ए पॉइंट है वो इस ट्रायंगल के बाहर है या अंदर है। तो इसमें हम लिखेंगे पॉइंट ए लाइज आता है on the triangle A B C, यानी ए बी सी जो ट्रायंगल है इसके ऊपर आता है। ये पॉइंट तो यहाँ है, लिखा हमने बाहर है, लेकिन पॉइंट का निशान यहाँ है, इस ट्रायंगल के ऊपर है। तो हमने लिखा है यहाँ A lies on the triangle A B C के ऊपर आता है। It is neither in its exterior, ना तो ये पॉइंट ए जो है इसके बाहर है और ना इसके अंदर है, यानी पॉइंट ए जो है इसके ऊपर है। तो ये चीज हम यहाँ लिख चुके हैं। अब देखिए question number second, identify three triangles in the figure. हमें आइडेंटिफाई करना है three triangles in the figure. इस फिगर के अंदर हमें तीन ट्रायंगल हमें दिखाने हैं। तो इसमें एक चित्र हमने यहाँ बनाया है, यहाँ डायग्राम एक इसके ऊपर इसी के साइज का ये बना हुआ है। इसमें से हमने तीन ट्रायंगल बताने हैं। तो एक ट्रायंगल तो यही है जो आपको दिख रहा है ए बी सी, तो हमने लिख दिया यहाँ three triangles are A B D, A B D ये वाला ट्रायंगल। दूसरा लिखा है triangle A D C, A D C ये वाला ट्रायंगल। तीसरा लिखा है ट्रायंगल ए बी सी, ये ट्रायंगल का सिंबल है, निशान बनाएंगे छोटा सा ट्रायंगल ए बी सी, ये पूरा वाला है। तो आप देख रहे हैं हम ये तीनों आपको इसके माध्यम से हम बताना चाहेंगे आपको तीन कौन से हैं। इसको यहाँ से हम फोल्ड कर देते हैं। पहले तो ये पूरा का पूरा एक तो ये हो गया, ये पूरा का पूरा जो आपको ये दिख रहा है वो हमने यहाँ लिखा है ए बी सी। अब इसको हम यहाँ से फोल्ड कर देते हैं।
तो यहाँ पर ये, ये वाला हिस्सा, ये जो आधा हिस्सा है, आधे से ज़्यादा है ये, ये वाला बड़ा जो ग्रेटर देन है, एक ट्रायंगल ये है, इसका नाम है ए बी डी, ये हमने शुरू में लिख दिया। तीसरा ये है लास्ट में ए डी सी, जो इसमें यहाँ है, देखिए ये ए डी सी। तो इस प्रकार से ये तीन ट्रायंगल है, एक तो ये पूरा हो गया, एक ये वाला पोर्शन हो गया दो, और एक ये वाला पोर्शन हो गया थ्री। तो इस प्रकार से थ्री ट्रायंगल आइडेंटिफाई हो गए। Write the name of seven angles. अब सेवन angles यानी कोणों के नाम बताने हैं हमने सेवन। तो angles जो होते हैं वो कोने से आप इसको रिप्रेजेंट समझिए। Seven angles are A B D, ये है ना बी, तो बी से पहले एक पॉइंट ले लो ए बी डी, तो ये वाला हो गया ए बी डी। दूसरा लिखा हमने B D A, B D A, ये वाला हो गया। तीसरा लिखा हमने बी ए डी, देखते जाइए बी ए डी, ये वाला हो गया। फिर है A D C, A D C, ये वाला एंगल हो गया। फिर है angle D C A, D C A, ये वाला एंगल हो गया। फिर है angle D A C, D A C, इधर वाला एंगल हो गया। फिर लास्ट में एक एंगल हमने और लिखा है इसमें B A C, B A C, ये नहीं कि ये पूरा एंगल यहां से लेके यहां तक, एक बार तो केवल इतना है, एक बार ये है और एक बार ये पूरा एंगल है, ये पूरा एंगल सबसे बड़ा है। तो ये हमने यहाँ सेवन angles को यहाँ हमने लिख दिया है। अब इसका सी पार्ट देखिए, write the name of six line segments. अब सिक्स लाइन सेगमेंट आपने जिनको बोलते हैं हम रेखाखंड, तो वो सिक्स लाइन सेगमेंट कौन से हैं? तो सिक्स लाइन सेगमेंट्स आर, ये जो जो चीज़ें आपको यहाँ क्लियर दिख रही हैं, पहले ये लिख लो। जैसे हमने लिखा है यहाँ ए बी, ये कौन सा है? ये वाला लाइन सेगमेंट है ए बी। फिर है बी डी, यहाँ से लेके यहाँ तक है बी डी। फिर है डी सी, यहाँ से लेके यहाँ तक हो गया डी सी। फिर है बी सी, बी सी हो गया अब यहाँ से लेके यहाँ तक, ये पूरी लाइन, ये पूरी लाइन क्यों लिखा है हमने लाइन सेगमेंट? जब ट्रायंगल ए बी सी होता है तो वहां ये line segment B C count होगा। फिर है ए डी, ये ए डी। फिर लास्ट में लिखा हमने ए सी, ए सी, ए से लेके सी तक। तो देखिए ये सिक्स हो गए, one two three four five six, clear हो गया। अब इसका एक पार्ट और है, D part, which two angles have angle B as common. जो बी है वो कॉमन है, यानी दोनों angles में एंगल बी हमेशा आएगा। तो कौन से हमने लिखा है यहाँ which to, ये angles नहीं है, यहाँ लिख देता हूं मैं ट्रायंगल, T R I triangles है। विच टू triangles, कौन से दो त्रिभुजों में एंगल बी कॉमन है। देखिए हमने लिखा है triangle A B D, A B D केवल इधर वाला जो ट्रायंगल है इसमें एंगल बी आया। दूसरा हमने लिखा है triangle A B C, A B C जब ये पूरा वाला है तो आप अभी हमने आपको समझाया था, ये देखिएगा आप, जब हम केवल इधर वाले त्रिभुज को लेते हैं, ये इस त्रिभुज को लेते हैं, ट्रायंगल को लेते हैं, तो भी एंगल बी आएगा, ये वाला एंगल बी आएगा जब हम इस ट्रायंगल को लेते हैं। और जब हम ट्रायंगल ये पूरे को रिप्रेजेंट करते हैं, ये पूरा ए बी सी, तो, तो भी बी आएगा। तो यही चीज़ हमने यहाँ समझाने का आपको प्रयास किया है कि angle A B D, A B D ये वाला हो गया और ए बी सी ये पूरा वाला हो गया, ये इन दोनों के अंदर एंगल बी एज कॉमन। तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।